जैहिं दोस्तों एक बार फिर सो आगाता आपी के अपने योटॉब चैनल में दोस्तों गराब इंडियन आर्मी या पी टीय आर्मी में भड़ती होना चाहते हो तो आज हम बहुती महतोफोन टोपिक पर बात करने वाले क्योंकि बहुत सारे दोस्त बार बार कमेंट करते रहते कि सर इंडियन आर्मी वर्शेज टीय आर्मी में क्या बड़े डिफरेंट है क्या वो बड़े फाइदे है जो टीय आर्मी में मिलते और इंडियन आर्मी में नहीं मिलते और वो कौन से फायधे है जो यहां पर India Army में मिलते है जबकि टेया आर्मी में आपको benefits नहीं मिलते है इससे related हम संपूर्ण जानकरी आपको इस वीडियो में बताने वाले अगर आप इंडेन आर्मी या टीय आर्मी की recruitment rally में बढ़ती होना चाहते हो तो यहां पर यह जानकरी आपके लिए महत पूर्ण साबित होने वाली है तो दोस्तों पूरी वीडियो की वीडियो में बात करे उससे पहले वीडियो लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजेगा चैनल पे नहीं हो तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको recruitment rally की update आप तक सबसे पहले पहुंचते रहे तो चलो दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले दोस्तों टीय आर्मी की recruitment rally भी इंडेन आर्मी कितरही recruitment rally आई जित की जाती है अब बहुत सरे दोस्त बार बार कमेंट करते हैं कि सर्ट टीय आर्मी यह वो ऐस्ताई आर्मी है दोस्तों ऐसा नहीं है टीय आर्मी की मातर एक यूनिट्स ऐसी थी जो ऐस्ताई थी लेकिन अब सभी को इस्ताई कर दिया है तो टीय आर्मी मे अब आपको इस्ताई जो मिल जाती है अब बात करते टीय आर्मी इंडियन आर्मी में क्या क्या benefits है दोस्तों इंडियन आर्मी में जैसा कि आपको pension सुईदा दी जाती है टीय आर्मी में भी आपको ये 15 साल की जब आपकी जो वूरी हो जाएगी उसके बाद में आपको pension सु आर्मी में भी आपका आक सर्विसमें कोटा मिलता है अब यहाँ पर आपको दोस्तों कौन-कौन से पदोपरी आपकी बरतियां होती है अगर बात करें तो इंडियन आर्मी में जैसा कि आपके इन सबी पदोपर आपकी वेकंसी आती रहती है टीया आर्मी में भी दोस्तों सबी पदोपर आपकी बरतिया आती है टीया आर्मी में की दोस्तों क्या होती है अलग अलग आपके जितने भी सेंटर रिकूट्मेंट सेंटर जैसा कि आपका राजरीप गनेडेर राजबुत रे अच्छी जोब होती ही T.A. Army की क्योंकि इंडियन आर्मी में अगर आप जोब करोगे तो बहुत ही हाड वरक आपको करना होगा दोस्तो ट्रेनिंग दोनों की सेम है नाइन मंत की ट्रेनिंग आपके आर्मी की होती है और T.A. की भी आपके इतने ही ट्रेनिंग से होने वाली है और उनी सेंटरों में आपकी ट्रेनिंग होने वाली है दोस्तो अगर आप सोजर जीडी में भरती हो जाते हो T.A. में तो उसके बाद में आपके लिए इतना बेनिपीट है T.A. Army में इंडियन आर्मी से बैटर आप इंडियन T.A. Army को मान सकते हो क्योंकि दोस्तो यहाँ पर दोस्तो बोर्डर पे जाने की जरूत नहीं होगी और आपकी डूटी होगी वो निशित होगी प्रादेशिक सेना T.A. Army को दोस्तो इंडियन प्रादेशिक सेना बोलते हैं प्रादेशिक सेना का मतलब होता है ऐस ताई दब आपातकालिन इस्तिती में जब कभी यूद हो ज दोस्तितियों में भी T.A. Army के जवाने वापर काम करते हैं साथ ही दोस्तो अब बात आती है क्या T.A. Army की जोब होती है वो इस्ताई होती है एक ही जगह आपको करनी होगी नहीं दोस्तो ओल इंडिया बैसेल्स पर है इंडियन आर्मी की उनिट से जैसा एक जगह से दूसरी जगह पर मुमेंट करती रहती है वैसे ही आपकी T.A. Army की जो यूनिटे होगी वो भी एक जगह से दूसरी जगह पर हर तीन साल बाद में मुमेंट करती रहती है और यहाँ पर आपको परमोशन भी दोस्तो जैसा के इंडियन आर्मी में मिलते है उसी परकार के परमोशन तो आपको नाइक, लेशनाइक, हावलदार, नाइक, सुबेदार, शुबेदार इन सभी पदों की आपको परमोशन है वो यह पर दिया जाता है तो दोस्तो आपके लिए बहुत ही बैटर है अगर आप इंडियन आर्मी और या पिर T.A. Army के अगर आप त्यारी कर रहे हो त साथ ही दोस्तों यहां पर आपको AXSERVICEMENT, जियां दोस्तों यहां पर आपको Sun of AXSERVICEMENT certificate भी यहां पर मिलता है आपके बच्चे भी यहां पर सेना में भरती हो सकते अपने AXSERVICEMENT, Sun of AXSERVICEMENT के काड से तो दोस्तों यह थी एक मेरे दुबरादी की छोटी से जानका अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी तो वीडियो लाइक करते चैनल पर नहीं हो चैनल